श्री गनेशा यनमहा, ये राशी फल चंदरा राशी पर आधारित है, चंदरमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्थिति ले कर आती है, और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज़्यादा जी हाँ, पांचवे भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बहतरीन समय होगा, चंद्रमा के पांचवे भाव में होने से आप काफी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे, इस समय में आपकी आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी, खर्चे कम होंगे और इंकम ज्या इस समय में आपको मिल रहा है, इस समय में आपके बिजनेस में उन्नती दिखेगी, आर्थिक स्तिती और मजबूती की और बढ़ेगी, उधार दिये हुए या अटके हुए जो पैसे हैं वो आपको वापस मिल सकते हैं, अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफी अच् किसी तरह का टेंचन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा, अच्छे समय का अच्छा फाइदा जरूर उठाए, लव लाइप में अपने पार्टनर को खुश करने के लिए समय अच्छा है, पार्टनर के साथ आप समय व्यतित कर सकते हैं, लाइप के बारे में मिलकर कोई अच्छा डिसिजन भी ले सकते हैं, आज खर्चे नहीं होगे, लेकिन आए अच्छी रहेगी, स्टूडन्स के लिए भी समय अच्छा है, अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखें, और अच्छे समय का पूरा लाब उठाए, ये समय आपकी पढ़ाई के लिए इंप पयुकत है, सारे सरकारी काम इस वक्त पूरे हो जाएगे, इस समय में सरकार की तरफ से मान पतिष्ठा मिल सकती है, जो लोग राजनीती में हैं, उनके लिए ये दिन काफी शुब रहेगा, इस समय अच्छानक से धन की प्राप्ती भी होने के योग बन रहे हैं, यानि जो लोग शेयर्स में इन्वेश करते हैं, उन्हें मुनाफ़ा हो सकता है, इस समय में गुप्त धन मिलने के भी योग बन रहे है, हो सकता है कोई लखी डॉय या इनाम, इस में भी आपको कोई फायदा हो जाए, इस समय में आप काम करने के नए जरिये भी खोच पाएंगे, इस महतोपुर्ण निरने के लिए भी समय अनुकुल है इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा देली अक्टिविटी चुरू रखे योगा करे प्रानयाम करे सुबे का टहलना जारी रखे अपने डायेट पर ध्यान दे खुद भी स्वस्त रहे और आपके अपनों को भी स्व आपके राशीफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीफल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुक्सान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूतेया चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाएं, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीज़े देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर के चप के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान सोफा, कुरसी, टेबल पलंग, घड़ी, जाड़ू गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरकी ला सकते है धन ला सकते है मा ल